नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel My Academy पे। दोस्तों, मेरा नाम मनीष चतुर्वेदी है और आज जो टॉपिक मैं आप सभी के लिए लेके आया हूं वो है फर्स्ट इंडिजिनस aircraft carrier. यहाँ पे दोस्तों हम बात करेंगे भारत में निर्मित पूर्ण रूप से स्वदेशी aircraft carrier INS Vikrant के बारे में। दोस्तों, इस वीडियो लेक्चर के माध्यम से हम समझेंगे ins vikrant की एक एक फीचर्स के बारे में, ये हमारे देश के लिए क्यों इतना इंपॉर्टेंट है, इन सभी के बारे में हम डिटेल में चर्चा करेंगे। आप इस वीडियो को शेयर, लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। दोस्तों, 4 अगस्त को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का एक ट्वीट आता है। आप देख सकते हैं यहाँ पे 4 अगस्त को एक ट्वीट ये करते हैं जिसमें कि सीएसएल कोचिन और ins vikrant के बारे में बात होती है, मेक इन इंडिया की भी बात होती है। तो दोस्तों, ins vikrant अगर मैं कुल मिला के इन सभी को एक साथ जोड़ने की कोशिश करूं तो मेक इन इंडिया यानी आत्मनिर्भर भारत के तहत जो कैंपेन था उसके तहत सीएसएल कोचिन यानी Cochin Shipyard Limited के द्वारा vikrant, ins vikrant को बनाया गया है। ये भारत का पहला पूर्ण रूप से स्वदेशी aircraft carrier है। यहां पे इन्होंने indian navy और सीएसएल कोचिन को कॉन्ग्रेचुलेशंस भी किया है। दोस्तों, ins vikrant की बात करते हैं हम, India's made in indigenous aircraft carrier, अभी इसका नाम आईएससी वन है दोस्तों। जब ये indian navy को अगले साल कमीशन किया जाएगा तब इसे ins vikrant के रूप में जाना जाएगा। 4 अगस्त को ही ये अपने मेडन sea trial के लिए निकलता है दोस्तों। यहां पे इस शिप का पूरा का पूरा निर्माण जो है वो Cochin Shipyard Limited सीएसएल के द्वारा होता है। दोस्तों, इसके अगर कंस्ट्रक्शन टाइमलाइन की बात करें तो 1999 से शुरू होकर 2022 तक पूरा का पूरा टाइमलाइन एक एक करके हम इन सारी बातों को देखते हैं। 1999 में इसका डिजाइनिंग प्रोसेस स्टार्ट हुआ था। फरवरी 2009 के अंदर इसका कंस्ट्रक्शन काम शुरू हुआ। अगस्त 2013 में दोस्तों ये वाटर में पहली बार इसे उतारा गया था। नवंबर 2020 में ये पहला हार्बर और बेसिन ट्रायल कंप्लीट करता है और इसी माह में 4 अगस्त को sea trial स्टार्ट होता है, जो कि 4 अगस्त से लेकर 9 अगस्त तक 5 दिन का ट्रायल होता है दोस्तों, और 5 दिन में ये वापस Cochin Shipyard Limited में आता है। और दोस्तों आपको मैं बता दूं, जब मैं ये वीडियो बना रहा हूं तो ये Cochin Shipyard Limited में वापस सक्सेसफुली आ चुका है अपना ट्रायल कंप्लीट करके, और उम्मीद है कि अगले साल 2022 में ये indian navy को कमीशन कर दिया जाएगा।
दोस्तों बात करते हैं indigenous aircraft carrier IAC one की। तो कमीशन होने के बाद इसका नाम ins vikrant होगा। मैंने आपको पहले ही बताया कि आत्मनिर्भर भारत और made in make in India campaign के तहत इस aircraft carrier का निर्माण हुआ है। 2022 में इसको कमीशन करने की उम्मीदें हैं। ठीक है दोस्तों, aircraft carrier की बात करते हैं कि आखिर ये aircraft carrier क्या होता है। आप देख सकते हैं ये डेक है, इस, इस पूरे एरिया को दो, दोस्तों डेक कहते हैं। और aircraft carrier वो कैरियर होता है जहां पे कि जो भी हमारे एयरक्राफ्ट होते हैं उसको समुद्र में उसको कैरी किया जा सके, उसको टाइम आने पे डिप्लॉय किया जा सके और वापस उसको लैंडिंग करवाया जा सके। यानी दोस्तों हम समुद्र के अंदर एक ऐसा एयरबेस तैयार करते हैं जहां से कि हमारे जो भी लड़ाकू विमान है या जो भी हमारे हेलीकॉप्टर्स हैं या कोई भी अगर समुद्री ऑपरेशन हमें करना है या हमें दूर किसी दूसरे देश में जाके किसी भी ऑपरेशन में भाग लेना है तो वहां पे ये aircraft carrier काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। ये एक तरीके से टेम्पोरेरी एयरबेस का काम करते हैं जहां से हल्के लड़ाकू विमान, हेलीकॉप्टर्स यहां से जो है टेक ऑफ कर सकते हैं और यहां पे आसानी से लैंडिंग हो सकती है। दोस्तों सवाल ये उठता है कि क्या ये सच में मेड इन इंडिया वॉरशिप है? क्या भारत की सच में ऐसी कोई उपलब्धि हुई है? आइए देखते हैं। पूरी दुनिया में पांच या छह ऐसे नेशन हैं जहां जिनके पास ये काबिलियत है कि वो अपना खुद का वॉरशिप बना सके, और इंडिया ने इस क्लब को ज्वाइन कर लिया है दोस्तों इस एयरक्राफ्ट को बनाने के साथ ही। इससे पहले जितने भी इस इंडिया के एयरक्राफ्ट होते थे, चाहे हम आईएनएस विराट की बात करें, ins vikrant की बात करें या ins vikramaditya की बात करें, ins vikramaditya जो कि अभी एक्टिव ओनली सिंगल जो एक्टिव aircraft carrier है इंडिया का, इन सभी की बात करें, ये या तो ब्रिटिश ओरिजिन के होते थे या फिर रशियन ओरिजिन के होते थे। यानी ब्रिटिश या रशियन जो भी अपनी शिप को, कैरियर को वो अगर डीकमीशन करते थे तो वहां से इंडिया उसको लेके यूज करता था। दोस्तों indian navy के अकॉर्डिंग अराउंड 76% मटेरियल और इक्विपमेंट, इक्विपमेंट आईएसी वन में यूज किया गया है, जिस वजह से इसको पूर्ण रूप से स्वदेशी कहा जा रहा है। इसमें इस शिप को बनाने में 23,000 ton of steel, 2500 kilometre of electric cables, 150 kilometre of pipes, 2000 valves और बहुत सारे फिनिश्ड प्रोडक्ट्स जिसमें कि एयर कंडीशनिंग और refrigeration plant, rigid hull boat, galley equipment, इन सभी को यूज किया गया है, जो कि कहीं ना कहीं इंडिया के ही कंपनीज के द्वारा लिया गया है। यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, ये जितनी भी इंफॉर्मेशन है ये indian navy के द्वारा दी गई इंफॉर्मेशन मैं आपसे शेयर कर रहा हूं। यहाँ पे आप देख सकते हैं 50 प्लस इंडियन मैन्युफैक्चरर्स हैं जो कि इस प्रोजेक्ट में डायरेक्टली इनडायरेक्टली इन्वॉल्व थे।
यहां पे दोस्तों 2000 से ज्यादा इंडियन लेबर्स थे जो कि एवरी डे इस काम में लगे हुए थे, इस पूरे प्रोजेक्ट में लगे हुए थे, और 40,000 ऐसे लेबरर्स थे जो कि इनडायरेक्टली इस काम में लगे हुए थे। तो कुल मिला के according to Indian Navy 80 to 85% of this project, और प्रोजेक्ट की, की, की कीमत कितनी है? करीब 23,000 करोड़ रुपए। 23,000 करोड़ रुपए का 80 टू 85% वापस इंडियन इकोनॉमी में आया है दोस्तों। दोस्तों भारत में अभी तक जितने भी aircraft carrier हैं उसकी हम बात कर लेते हैं। भारत का ये जो ins vikrant है ये फोर्थ aircraft carrier है, लेकिन यहां पे जैसे ही aircraft carrier की बात करते हैं आपने पहला नाम ही देखा ins vikrant का। तो ये क्या वजह है कि पहला एयरक्राफ्ट भी ins vikrant और अभी जो एयरक्राफ्ट डिजाइन किया गया है उसे भी ins vikrant कहते हैं। दरअसल दोस्तों अभी आप देखेंगे कि ये जो ins vikrant है इसको कमीशन किया गया था indian navy में 1961 में, और 1997 में इसको डीकमीशन कर दिया गया था indian navy से। इसकी जो सेलर कंट्री है वो है ब्रिटेन, यानी ब्रिटेन से हम लोगों ने इसे लिया था और इसे indian navy में कमीशन किया था। दोस्तों ये 1961, 19, आप जानते हैं कि 1971 में इंडिया पाकिस्तान वॉर हुआ था और इंडिया पाकिस्तान वॉर में ins vikrant का काफी इंपॉर्टेंट रोल रहा था। 2021 जो अभी करंट हमारा ईयर चल रहा है इसमें इस लड़ाई के 50 साल पूरे हो रहे हैं। इस वजह से ये ins vikrant जो इस साल बन के तैयार हुआ है, तो ऐसा indian navy कह रही है कि ये ins vikrant का ही पुनर्जन्म हुआ है, इसलिए इस जो aircraft carrier है उसका नाम भी ins vikrant ही रहेगा। जो दूसरा aircraft carrier है वो है आईएनएस विराट, जो कि 1987 में कमीशन हुआ था और 2017 में यानी आज से 4 साल पहले इसको डीकमीशन कर दिया गया। इसे भी हम लोगों ने ब्रिटेन से लिया था। नेक्स्ट बात होती है ins vikramaditya की। इसे 2013 में दोस्तों कमीशन किया गया था। ये, ये भारत का एकमात्र एक्टिव aircraft carrier है जिसे हमने रशिया से लिया था। दोस्तों इसके कंस्ट्रक्शन की बात करते हैं। इसका पूरा का पूरा कंस्ट्रक्शन दोस्तों Cochin Shipyard Limited यानी सीएसएल कोचिन में हुआ था। Cochin Shipyard Limited की बात करते हैं दोस्तों, ये पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग कंपनी है, पीएसयू कंपनी के अंदर में आती है ये, जो कि शिप बिल्डिंग में डील करती है। इसका जो फाउंडेशन है वो है 1972 के अंदर, जिसका हेडक्वार्टर कोची केरल में है। दोस्तों aircraft carrier ये जो ins vikrant है इसके डिजाइनिंग का काम indian navy के डायरेक्टरेट ऑफ नेवल डिजाइन के द्वारा किया गया था। जब इन लोगों ने पूरा का पूरा डिजाइन करके सीएसएल कोची को दिया था तो उसमें कुछ मॉडिफिकेशन सीएसएल कोचिन के द्वारा फिर से किया गया था दोस्तों।
दोस्तों अगर My_Academy पे आप भी SSC की तैयारी करते हैं, कर रहे हैं या फिर रेलवे जैसे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप भी My_Academy से जुड़ सकते हैं। यहाँ पे एक्सपर्ट टीम के द्वारा SSC और रेलवे जैसे कोर्सेज की तैयारी कराई जाती है। यहाँ पे दोस्तों आप UPSC के भी एक्सपर्ट से आप तैयारी कर सकते हैं, state PSC, banking, SSC, defence, railway, इन सभी एग्जाम्स की तैयारी My_Academy के द्वारा कराई जाती है। दोस्तों ins vikrant के कुछ दूसरे फीचर की बात कर लेते हैं तो टॉप स्पीड यहाँ पे देख सकते हैं 30 नॉट्स, ये अपने आप में काफी आ, कह सकते हैं कि बहुत ही अच्छा, आ, अच्छी स्पीड मानी जाती है दोस्तों। अगर हम aircraft carrier की बात करते हैं यानी 55 किलोमीटर पर आवर, एक घंटे में 55 किलोमीटर की ये ट्रेवल कर सकती है दोस्तों ये aircraft carrier. इसको 4 गैस टरबाइन के द्वारा प्रोपेल्ड किया जाता है। नॉर्मल कंडीशन में यहां पे आप देख सकते हैं नॉर्मल कंडीशन में जो शिप की स्पीड है वो है 33 किलोमीटर पर आवर यानी 18 नॉट्स, जिसमें ये एक यात्रा जो है 13,800 किलोमीटर की एक सिंगल जर्नी कर सकती है दोस्तों। यहां पे नॉर्मल स्पीड में दो ही गैस टरबाइन इसके वर्किंग में रहेंगे, बाकी दो अगर आपको स्पीड इंक्रीज करनी होती है इमरजेंसी केस में दो और जो गैस टरबाइन है उसको यूज किया जाता है। दोस्तों जब ये अगले साल indian navy को कमीशन किया जाएगा उसके बाद जो भी इस पे हम कह सकते हैं कि जो हमारे एयरक्राफ्ट जो इस पे इंस्टॉल होंगे उनमें MiG 29, Kamov 31 helicopters, Sikorsky M H sixty R Sea Hawk multi role helicopters हैं जो कि indian navy को और मजबूत करेंगे। दोस्तों यहां पे अगर हम बात करते हैं ins vikrant की तो आप देख सकते हैं यहां पे ए वन पेयर ऑफ रनवे है, यानी यहां पे कुल रनवे की संख्या 2 है जो कि short take off but arrested recovery यानी स्टोबार सिस्टम से काम करते हैं। दोस्तों मैं आपको आगे बताने वाला हूं कि ये स्टोबार टेक सिस्टम क्या होता है। बात करते हैं दोस्तों इस पूरे प्रोजेक्ट की, यानी ins vikrant को बनाने में कितने पैसे खर्च हुए हैं भारत सरकार के द्वारा, तो करीब 23,000 करोड़। इसकी लंबाई है दोस्तों 263 मीटर और इसकी चौड़ाई है 63 मीटर। इस पूरे aircraft carrier पे 15 डेक है, यानी कुल मिला के इस aircraft carrier की ऊंचाई हो जाती है 59 मीटर। इसके वजन की बात करें दोस्तों तो इसका वजन है 44,500 टन्स, जिसको 4 गैस टरबाइन के द्वारा प्रोपेल्ड किया जा रहा है। इस पूरे वॉरशिप कैरियर में दोस्तों 2300 कंपार्टमेंट्स हैं, जिसमें कि 1700 सेलर्स एक साथ सेल कर सकते हैं। इस वॉरशिप कैरियर में, इस aircraft carrier में दोस्तों विमेन ऑफिसर्स के लिए स्पेशल केबिन डिजाइन किए गए हैं।
दोस्तों मैं आपको थोड़ा सा समझाना चाहता हूं, ये टेक्निकली आप इस चीज को समझने की कोशिश करिएगा कि स्टोबार सिस्टम क्या होता है, जो कि प्रेजेंट डे में aircraft carrier के अंदर यूज होता है। दोस्तों यहाँ पे आपने ये जो स्लाइड है इसमें मैंने आपको बताया कि इस जो एयरक्राफ्ट है उस करियर की जो लेंथ है वो है 263 मीटर और ब्रेड्थ है 63 मीटर। आप इमेजिन कर सकते हैं कि क्या कोई भी लड़ाकू विमान 263 मीटर का ही टेक ऑफ, मतलब हम कह सकते हैं कि क्या उसका रनवे 263 मीटर ही होता है? नहीं, जनरली उसको 800 मीटर से 1 किलोमीटर का मिनिमम चाहिए होता है। लेकिन अगर हमारा जो aircraft carrier अगर 263 मीटर यानी 250 मीटर के आसपास का है तो उस पे किस तरीके से ये जो आ, आ, हमारे पास लड़ाकू विमान है ये किस तरीके से टेक ऑफ करेंगे एंड लैंडिंग करेंगे, उसके लिए ये स्टोबार सिस्टम डिजाइन किया जाता है। दोस्तों आप देख सकते हैं कि ये जो इसका रनवे है ये आगे चल के कर्व्ड हो जाता है, यानी अगर मैं पूरे शिप की बात करूं तो यह आपको शिप कुछ इस तरीके से दिखता है और यहां से ये जो है दोस्तों ये आगे की तरफ हल्का सा उठा होता है, जो कि शिप ये जो लड़ाकू विमान है इसके प्रोजेक्टाइल मोशन में हेल्प करता है। इसी सिस्टम को कहते हैं दोस्तों स्टोबार सिस्टम, यानी शॉर्ट टेक ऑफ, यानी शॉर्ट टेक ऑफ में ये हेल्प करता है। बात आती है कि ये अरेस्टेड रिकवरी क्या है। दोस्तों अब सपोज मान लो कि यहां से कोई भी एक विमान है वो यहां पे लैंडिंग कर रहा है, तो क्या 263 मीटर सफिशिएंट लेंथ है रनवे की जिसपे कि आराम से ये लैंडिंग कर सके? दोस्तों यहां पे अगर लैंडिंग की बात करें तो यहां से लैंडिंग होने के बाद ये आगे चल के ऐसे समुद्र में भी गिर सकता है। लेकिन इसके लिए क्या होता है दोस्तों कि एक अरेस्टेड रिकवरी सिस्टम डिजाइन किया जाता है, जो कि स्टोबार सिस्टम का दूसरा पार्ट है। यहां पे जैसे अगर मैं आपको इसी फिगर में समझाने की बात करूं तो एक जो है ये अरेस्टेड वायर जो होता है ऐसे फिट कर दिया जाता है, और ये आप लड़ाकू विमान के पीछे वाला जो हिस्सा देख रहे हैं ये हुक होता है। जब भी ये लैंडिंग करता है तो ये जो हुक है वो इस अरेस्टेड वायर में ऐसे फंस जाता है और ये थोड़ा सा इलास्टिक होता है, तो ये जो है दोस्तों यहाँ पे आगे चल के ये स्ट्रेच होता है, मतलब ये कुल मिला के ये कुछ इस तरीके से डिजाइन हो जाता है और इसी में ये जो हुक है ये फंसने के बाद इसको अरेस्ट कर लेता है, यानी इसकी स्पीड को काफी हद तक कम कर लेता है, जिससे कि ये सक्सेसफुली aircraft carrier पे लैंड कर सकते हैं। उम्मीद है दोस्तों आपको स्टोबार सिस्टम अच्छे से समझ में आया होगा। बात करते हैं दोस्तों कि दुनिया में ऐसे कितने देश हैं जिनके पास एक्टिव aircraft carrier हैं। तो यूएसए यानी अमेरिका के पास 11 कैरियर हैं, आप देख सकते हैं, इसीलिए अमेरिका जो है इतना शक्तिशाली देश है। चाइना के पास दो, ब्रिटेन के पास भी दो है, इटली के पास भी दो कैरियर है। दोस्तों भारत के पास सिर्फ एक है।
फ्रांस के पास एक है, रशिया के पास एक है, स्पेन के पास एक है और थाईलैंड के पास भी एक एक्टिव aircraft carrier है। दोस्तों उम्मीद है आपको ये पूरा aircraft carrier के बाद बारे में और INS vikrant के फीचर के बारे में सारी बातें समझ में आई होंगी। दोस्तों बहुत जल्दी ही रेलवे का बैच भी My Academy शुरू करने जा रहा है। आप भी चाहते हैं तो आप इस कोर्स में एनरोल करा सकते हैं। दोस्तों आप My Academy application Google Play Store से डाउनलोड कर सकते हैं। ये हमारे जो है वेबसाइट का एड्रेस है दोस्तों, Instagram आईडी है माई अंडरस्कोर अकेडमी अंडरस्कोर। आप इस कॉन्टैक्ट नंबर पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। Thank you so much दोस्तों, thanks for watching this video.